Hey guys, welcome back to channel WisdomCA. दोस्तों आप देखेंगे यहाँ पे ये अनाउंसमेंट डेट है ट्वेंटी ऑफ जून 2020 और यहाँ पे काफ़ी इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट है। यहाँ पे आप देखेंगे जो ऑप्ट आउट स्कीम है इसी के लिए है। आप सभी लोगों को पता होगा विंडो आईसीआई ने करेक्शन विंडो ओपन कर रखी थी, साथ में जो ऑप्ट आउट की विंडो है इसको भी आईसीआई ने ओपन कर रखी थी। जो लास्ट डेट था ऑप्ट आउट स्कीम को अवेल करने का ये था ट्वेंटी ऑफ जून 2020 और जो कि ऑलरेडी एंड हो चुका है। और यहाँ पे बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जिनका फीडबैक मिला था इस जो विंडो है ऑप्ट आउट की विंडो है इसको और भी इंक्रीज़ करने के लिए, ताकि उनको थोड़ा सा और सोचने के लिए टाइम मिल जाए। फिलहाल में आप देखेंगे यहाँ पे यह है पैरा नंबर थ्री और यहाँ पे गिवन है कि आप सभी लोगों के लिए टाइम थोड़ा सा और इसका इंक्रीज़ कर दिया गया है। मीन्स अगर ऐसे कोई स्टूडेंट हैं जो कि देना चाहते हैं अपना पेपर नवंबर 2020 में, तो आपको सोचने के लिए थोड़ा सा और टाइम मिल गया है। और यहाँ पे जो डेट है आईसीआई ने कर दी है एक्सटेंड। ये जो डेट है ये है twenty seventh of June two thousand twenty। तो 27 तारीख तक आप इसको सोच सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं मई 20 का एग्ज़ाम नहीं देना और चाहते हैं आप जो नवंबर 20 है उसका एग्ज़ाम देना, तो आप डेफिनेटली अच्छे तरीके से सोच करके और उसके अकॉर्डिंगली आप इसको कर सकते हैं, ऑप्ट आउट ले सकते हैं। साथ में यहाँ पे आप देखेंगे जो करेक्शन विंडो है, मीन्स अगर आप चाहते हैं सेंटर को चेंज करना तो यहाँ पे ये विंडो कर दी गई है बंद, लेकिन एक फ्रेश विंडो ओपन की जाएगी जो कि स्पेशली होगी ऑप्ट आउट स्कीम के लिए। और यहाँ पे आई से exam dot I C dot O R G की वेबसाइट पे जा करके और वहाँ से आप इसको अवेल कर सकते हैं। मीन्स जो फॉर्म है डिक्लेरेशन फॉर्म, वहाँ से आप सबमिट कर सकते हैं। सो ये है फिलहाल में कंप्लीट अनाउंसमेंट। वीडियो शेयर करिए, चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशंस के लिए बेल आइकॉन भी आप प्रेस करिए। Thank you so much, have a nice day.